यदि आप एक सीएससी वेली हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। अगर आपने UP E district के लिए अप्लाई किया था, आपको पता होगा कुछ दिन पहले सीएससी के माध्यम से UP district portal free of cost apply हो रहा था और फ्री में दिया जा रहा था। तो अगर आपने आवेदन किया था और आप अपने आईडी और Password का वेट कर रहे थे तो आपको आईडी Password मिल चुका होगा, क्योंकि मैंने भी अप्लाई किया था और मुझे अपना UP E district का लॉगिन आईडी और Password मिल चुका है। तो उसी के संबंध में आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि आपको कैसे मिला है, अगर आपको नहीं मिला है तो क्या करना होगा और क्या क्या आपको सावधानियाँ रखनी होगी लॉगिन करते समय। तो चलो जान लेते हैं। उससे पहले दोस्तों आपसे गुजारिश जरूर करना चाहेंगे, यदि आपने अभी तक helpinhindi चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबाएं, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो देख सकें। तो UP E district पोर्टल के विषय में जानने के लिए कैसे आपको लेना, पहले मैं ये बता दूं, कैसे आपको अप्लाई करना है ये बता दूं, इसके बाद बताऊंगा। तो देखिए apply for UP district portal, ये दोस्तों मेरी वेबसाइट है, यहाँ पर मैंने सारी डिटेल दे रखी है आपको स्टेप बाय स्टेप, क्या प्रोसीजर है, क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगेंगे। सर अगर आप सीएससी चलाते हैं तब भी बता रखा मैंने, और आप अगर एक नॉन सीएससी यूजर हैं, आप सीएससी नहीं चलाते हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं UP E district के पोर्टल के लिए, उसका भी मैंने यहाँ पर मेथड बता रखा है। आप यहाँ पर आएंगे, सारी डिटेल मिलेगी, क्या क्या सर्विसेज हैं और क्या क्या काम कर पाएंगे आप UP E district पोर्टल से, कैसा आवेदन करना है वगैरह, सारी डिटेल विद वीडियो मैंने दे रखी है। तो इसका लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ पर जाएँ, इसे क्लिक करके आप इसका पूरा पढ़ लें तो आपको ये पता चल जाएगा कि UP E district का पोर्टल कैसे आपको मिलेगा। और अगर आप सीएससी वेली हैं तो UP E district पोर्टल से कैसे आपको अप्लाई करना था, how to register UP district by CSC, वो भी मैंने बता रखा। अगर आपने अभी तक आवेदन नहीं किया तो वो भी कर सकते हैं। सारे लिंक वगैरह मैंने दे रखे हैं और इस वेबसाइट का लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो ये पूरा प्रोसीजर है। अब मैं बता दूं, मैंने अप्लाई किया था ऑलरेडी और मुझे लगभग एक महीने बाद आईडी Password मिला है। देखिए ये मेल आईडी पे मैं आ चुका हूँ, जो अपनी मेल डाली थी। यहाँ पर मुझे कल शाम को आठ बज के सत्रह पी एम पर एक मेल आया है, मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए e district पोर्टल क्रेडिशनल के संबंध में प्रिय पवन कुमार, आपके द्वारा e district सेवा के लिए किए गए आवेदन के सापेक्ष आपकी e district पोर्टल का क्रेडिशनल निम्नलिखित है। पोर्टल का यूआरएल दिया है दोस्तों e district dot G O V dot in slash district U P, ठीक है। इसके बाद आपकी यूजर आईडी दी होगी, मतलब कि आईडी, इसके बाद आपका Password दिया होगा और इसके बाद ये देखिए C S C S P B द्वारा निर्धारित दिशा निर्देश के अनुसार सभी वैली का अपने निर्धारित स्थान पर राज्य सरकार एवं सीएससी द्वारा तय मानक के अनुसार ब्रांडिंग के साथ सीएससी केंद्र स्थापित व संचालित होने के साथ साथ निम्नलिखित सेवा में ट्रांजैक्शन होना आवश्यक है। आपने जिस भी जिला ग्राम पंचायत के लिए अप्लाई किया हो वहीं पर आपको कार्य करना है और आपको पोस्टर वगैरह लगा के रखना ये बताया गया है। आपको आवश्यक सेवाएं कौन-कौन सी देनी, पीएमजी दिशा, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना जो कार्ड बनते हैं, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के जो कार्ड बनते हैं, डीजी पे वगैरह मैं और अभी आपको दिखाऊंगा। मैं नीचे स्क्रॉल करूंगा, लेकिन आईडी Password मैंने हाइड कर रखा है दोस्तों सिक्योरिटी रीजन की वजह से।
जो आवश्यक सेवाएं देखिए पूरी लिस्ट दी गई है, डीजी पे, NPS, national pension system जिसको बोलते हैं, IRCTC, CSC banking service, UPPCL bill collection, PAN card, insurance, health insurance, ये सारी सर्विसेज हैं सीएससी में, ये आप दे सकते हैं। अब हम बात करेंगे जो आपको UP district ID password मिला है उसमें कौन-कौन सी सर्विसेज आप दे पाएंगे, कैसे से लॉगिन करना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो जो आपको ऊपर लिंक दिया उस पर आप वैसे क्लिक करेंगे तो आप इस लिंक पर आ जाएंगे। अब आपको लॉगिन करने के लिए e district login का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना होगा तो आप लॉगिन पोर्टल पर आ जाते हैं। ये देखिए लॉगिन पोर्टल ओपन होकर आ गया है। सबसे पहले select login type, district, district या डीएसपी क्या है, तो आप CSC E district user हैं। इसके बाद अपना यूजर आईडी और Password जो आया वो डालकर और कैप्चर डालकर सबमिट करना है। तो जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपका यूजर नेम आ जाएगा और आपका ओल्ड Password मांगे और आपको कोई न्यू Password क्रिएट करना होगा। तो चलो मैं एक न्यू Password क्रिएट कर लेता हूँ। तो ये देखिए Password चेंज सक्सेसफुली। अब आपको यहाँ पर फिर से लॉगिन पोर्टल पर आना होगा और लॉगिन करना होगा। तो फिर से आपको UP district के पोर्टल पर आ जाना है, e district login पर क्लिक करना है, फिर से सिलेक्ट करना है CSC district और फिर से आपको अपना यूजर आईडी और जो नया Password डालना है और ओटीपी डालकर सबमिट करना है। तो जैसे आप First Time Login करेंगे तो सबसे पहले for security reason following details required, आपको अपना यूजर आईडी वो डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी, मदर्स का फर्स्ट नेम डालना होगा, सीक्रेट की आपको एक enter four digit number remember, आपको चार डिजिट का एक Password भी बनाना होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको डालनी होगी। कभी अगर आप Password भूल जाते हैं तो सिक्योरिटी रीजन की वजह से ये आपको फिल कर लेना है। तो चलो मैं सारी चीज़ें इंटर कर देता हूँ। सारी चीज़ें डालकर अब आपको सबमिट कर देना है। Registration of user value is done successfully, it is the confidential information, do not share with anyone. तो ये आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका। अब आपको इस विंडो को क्लोज कर देना है। अब ये आपका UP district का Password देखिए आ चुका है। ये आपका पूरा डैशबोर्ड होगा, होम, Password यहाँ से आप चेंज कर पाएंगे, यहाँ पे लॉग आउट कर पाएंगे। तो ये देखिए बहुत सारी सर्विसेज आपको मिल जाती हैं, जात प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, ये सारी देखिए आपको कितनी बहुत सारी सर्विसेज मिलेंगी। अब आपको यहाँ पर अप्लाई फॉर इंटीग्रेटेड सर्विसेज पर क्लिक करना होगा। अभी देखिए available balance to apply integrated services, आपके पास यहाँ पर कोई भी बैलेंस नहीं है, आपको यहाँ पर बैलेंस खरीदना पड़ता है। जैसे आय जात बनाना है तो उसके लिए आपको यहाँ पर कुछ बैलेंस डालना पड़ता है, तो उसके लिए रिक्वेस्ट मोर कोटा पर क्लिक करना होगा। आपकी यूजर आईडी पड़ी होगी, enter the number of quota, कितनी आईडी आप खरीदना चाहते हैं, मिनिमम पाँच खरीद सकते हैं, तो मैं पाँच ही खरीदूंगा और सबमिट पर क्लिक कर दूंगा। क्योंकि अमाउंट टू पे सत्रह रुपये की मुझे पाँच आईडी मिल रही हैं, सेल अमाउंट, वैलेट अमाउंट। तो आपको अपना यहाँ Password डालना है दोस्तों CSC ID का, CSC ID का Password डालना है यहाँ पर। जैसे आप Password यहाँ पर एंटर करते हैं अब आपको दोस्तों यहाँ पर अपने वैलेट का पासवर्ड इंटर कर देना है। देखिए मेरा रिक्वेस्ट सक्सेसफुल हो गया है। अब आपको फिर से बैक आना है, इंटीग्रेटेड सर्विस पर क्लिक करना। अभी यहाँ पर अवेलेबल बैलेंस जीरो दिखा रहा है, आपको वेट करना है। आपने जो पाँच बैलेंस के लिए अप्लाई किया वो कुछ देर में यहाँ पर शो करने लगेगा। तो ऐसे आपको फर्स्ट टाइम UP district पर लॉगिन करना है, इससे में कैसे काम करना होगा, क्या और वगैरह होगा, वो सब कुछ मैं बताऊंगा। तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें लगातार। और अगर आपने अभी तक helpinhindi चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर लें। कैसे आय जात निवास बनानी होंगी, क्या क्या सर्विसेज है, उसके लिए मैं सेकेंड वीडियो जरूर लाऊंगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक से ज़रूर कर दें। और अगर अभी तक आपको आईडी पासवर्ड नहीं मिला तो हमें कमेंट करें, कैसे मिलेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। हालांकि आपको आईडी पासवर्ड लेने के लिए अपने डिस्ट्रिक्ट ई मैनेजर से कांटेक्ट ज़रूर एक बार करना है, तो आप उन्हें कॉल करके अपनी इन्फॉर्मेशन ज़रूर ले लें। Thanks for watching.